आज पढ़ाई हो रही है फर्स्ट nd year. आज पढ़ाई हो रही है nd year की शुरुआत हो रही है भारतीय समाज का परिचय, introduction In Indian society के बारे में बता रहे हैं। nd year भारतीय समाज का परिचय, introduction In Indian society के बारे। आप एग्जाम में आएगा what is Indian society के बारे क्या जानते हैं, भारतीय समाज के बारे क्या जानते हैं आप, तो आपको समझना है इंडियन सोसाइटी क्या है, what is Indian society, है ना। तो देखिए, भारतीय समाज जनजातीय रूप में बहुलवाद समाज कहलाता है। क्या कहलाता है? बहुलवाद समाज, इंडियन सोसाइटी कहलाता है, है ना। विदेशी आक्रमण, मुगलों और ब्रिटिश शासन की दमनकारी नीतियों के बावजूद भी भारत में ब्रिटिश सांस्कृतिक, धर्म, संप्रदाय, भाषा, जाति व जनजाति समुदायों के बीच एकता और अखंडता की भावना बनाए रखा है। एकता और अखंडता की भावना बनाए रखा है। और विभिन्न समुदाय, जनजाति समुदाय के बीच एकता और जो समानता, यूनिटी की भावना है, वो अभी भी हमारे यहाँ बरकरार देखने को मिलता है, है ना। बात समझ रहे पढ़ाई। यद्यपि विभिन्न वर्गों, समुदाय के बीच आर्थिक विषमता और सामाजिक असमानता के कारण सामाजिक संबंधों के निर्माण में भाषा, भाषा उत्पन्न हुई है, लेकिन फिर भी भारतीय समाज की एकता और अखंडता बहुत ही अच्छा वातावरण में हमें देखने को मिलता है इंडियन सोसाइटी में, भारतीय समाज में। भारतीय समाज में एकता, अखंडता बनाए रखने के लिए सरकार की तरफ से काफ़ी मदद और प्रयास की जा रही है कि भारतीय समाज, इंडियन सोसाइटी में एकता और अखंडता बनाए रखे तो हमारा देश मजबूत होगा, हम मजबूत होंगे, समाज मजबूत होगा, सोसाइटी मजबूत होगा, घर परिवार सब होगा मजबूत। अखंडता, एकता हमको बनाए रखना होगा। आप गौर किए हैं, जिस परिवार में एकता नहीं है उस परिवार में तरह तरह की भावना उत्पन्न होती है, कठिनाई उत्पन्न होती है। और जिस परिवार में, जिस सोसाइटी में, जिस समाज में एकता की भावना है, यूनिटी है, गट्स है, उस परिवार में किसी तरह की समस्या उत्पन्न नहीं होती है। अगर समस्या उत्पन्न होती भी है तो उसको क्षण भर में सॉल्व, सॉल्व कर लिया जाता है। ये बात मानते हैं ना? हाँ, तो आपको समझना होगा बच्चे, <coughs> भारतीय सोसाइटी, <coughs> इंडियन सोसाइटी के बारे में हम पढ़ा रहे हैं, introduction, परिचय दे रहे हैं आपको कि what is Indian society. आप एग्जाम में आएगा, देखिए ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन बता रहे हैं। भारतीय समाज से क्या समझते हैं, what is Indian society.
आपको ये चीज समझना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा कि Indian society क्या है सर, बताएं भाई। तो लिखिएगा, देश में अखंडता, संप्रभुता, समन्वयता बनाए रखना हमारा फर्ज बनता है। हमारे देश की रक्षा के लिए हमारे दुश्मनों से लोहा लेते हैं हमारे इंडियन फौज। देखते हैं हम देश आज़ाद कैसे हुआ, हम कैसे भी रह रहे हैं। अभी भी हमारे देश में तरह तरह की कठिनाई उत्पन्न हो रही है, लेकिन हमारा देश, लेकिन हमारे देश के जवानों ने हमारे, हमारे देश में अखंडता बनाए रखा है और अक्षुण्णता बनाए रखा है। अखंडता, एकता बनाए रखने में हमारे देश के नौजवान का काफ़ी अहम भूमिका है। जब तक हम सुदृढ़ नहीं बनेंगे, शक्तिशाली नहीं होंगे, तब तक हमारा देश शक्तिशाली नहीं होगा। हमको अपने आप सुधार करना होगा, समाज के लिए, सोसाइटी के लिए, देश के लिए, समाज के लिए, परिवार के लिए, पास पड़ोस के लिए हमें चेंज होना पड़ेगा। तो हमारा देश और समाज सब चेंज होगा, तब आगे हम बढ़ेंगे। ये बात मानते हैं ना? तो अभी आपकी, <coughs> आपकी ऑनलाइन पढ़ाई हो रही है, अब कॉलेज खुल ही गया है, <coughs> कुछ दिन, दिन बाद आपसे हमारी <coughs> फेस टू फेस हमारी वार्तालाप होगी। आपको अधिकार है क्वेश्चन पूछने का, आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, सर ये कैसे हुआ, Indian society क्या है, भारतीय सोसाइटी क्या है। हमारा भारतीय सोसाइटी में एक गुण है, एकता और अखंडता बनाए रखना। हमारे माननीय प्रधानमंत्री का कहना है कि देश में, समाज में, परिवार में, सोसाइटी में एकता और अखंडता बनाए रखना है, तो हमारा देश सुदृढ़ होगा और हम भी बलशाली होंगे। तो हमारा देश होगा बलशाली तब ना हम होंगे। बात समझ रहे हैं पढ़ाई का मतलब? हम अपने आप सुधार करना पड़ेगा कि हमारे देश की बागडोर किस रास्ते में जा रही है। अगर कुछ गड़बड़ भी है, कुछ परेशानी भी है, तो हमें देश की एक एकता और अखंडता को बनाए रखने के लिए हमें प्रयासरत करना रहना पड़ेगा, तो हमारा देश और समाज और सोसाइटी हम आगे बढ़ेंगे। बात समझ रहे हैं? अब देखिएगा, भारतीय समाज में विविधता व केवल धार्मिक, प्रजातीय, भाषाई व सांस्कृतिक रूप में विद्यमान है। यानी प्रजातीय भाषाई रूप में विद्यमान है, भाषा के रूप में विद्यमान है, बल्कि यह सामाजिक जीवन की विभिन्न प्रणालियों, भूमि व्यवस्था, सिस्टम, प्रथा, परंपरा, जन्म मृत्यु संबंधी अनुष्ठानों के संग साथ साथ उत्तराधिकार के नियम, लॉ और जाति के आधार पर भी देश में अखंडता बनाए रखने के लिए हमें शिक्षा दी जाती है। पढ़ाई समझ रहे हैं कि नहीं? <clears throat> तो इस प्रकार से भारतीय समाज, In Indian society में सांस्कृतिक, कल्चरल संबंध अद्वितीयता का एक महत्वपूर्ण उदाहरण है, हैं उदाहरण है जो धर्म, कर्म और जाति व्यवस्था, कास्ट सिस्टम को प्रोत्साहन देती है और उसमें देने में भारतीय समाज में संतुलन और एकता की भावना बनाए रखने के लिए शिक्षा दी जाती है, है ना। जब हम आधुनिक भारतीय समाज की को समझने के प्रयास करते हैं तो इसके लिए यह आवश्यक होता है कि हम भारत के औपनिवेशिक स्वरूप को समझें और आगे बढ़ने के लिए अपने आप को चेंज होना पड़ेगा, देश को परिवर्तन करना पड़ेगा, तो हमारा समाज, सोसाइटी और हमारा अखंडता में परिवर्तन आएगा, तो हमारा देश बलशाली होगा, सुदृढ़ होगा, है ना। उपनिवेशवाद का और दूसरा भारत की संस्कृति और सभ्यता का, ये दोनों ही स्थितियां एक दूसरे के विपरीत थी, क्योंकि जहां प्रथम स्थिति में भारत में पाश्चात्य उदारवाद और स्वतंत्रता को आधुनिकता के रूप में स्वीकार किया गया, उसी प्रकार से दूसरी ओर पश्चिमी संस्कृति, कल्चर और विचारों के, के विपरीत भारत में ब्रिटिश उपनिवेशवाद का जन्म हुआ। तो हम कह सकते हैं कि देश को आगे बढ़ाने के लिए हमें अपने आप सुधार करना होगा, तो हमारा देश और हम अपने आप सुधार करेंगे। तो एग्जाम में जब भी आएगा कि In Indian society के बारे क्या समझते हैं, क्वेश्चन पूछेगा कि भारतीय समाज, इंडियन भारतीय समाज से क्या समझते हैं, अथवा तीन तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। भारतीय समाज से क्या समझते हैं, अथवा भारतीय समाज का क्या अर्थ है, अथवा भारतीय समाज की कोई एक परिभाषा लिखिए, है ना, In Indian society के बारे में। तो लिखना है कि भारतीय समाज में अखंडता और एकता बनाए रखने के लिए हमें प्रयास करना होगा, मेहनत करना होगा। जैसे किसी देश, किसी परिवार, राष्ट्र को एकता में बांधने के लिए हमें घर में यूनिटी बनाया, बनाना होगा, एकता, यूनिटी बनाना होगा, तब हमारा देश, समाज, परिवार हम आगे बढ़ेंगे और एकता की बात किया जाएगा, की जाएगी, तो हमारा देश सुदृढ़ होगा, बलशाली होगा, है ना। तो एग्जाम में क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पूछेगा तीन तरह से। <coughs> भारतीय समाज से क्या समझते हैं, <coughs> भारतीय सोसाइटी का क्या अर्थ है, भारतीय सोसाइटी की परिभाषा लिखिए। <coughs> आंसर क्या होगा? एक होगा। आपको ध्यान देना है सर क्या बता रहे हैं, समझे? बस आज इतना ही।